Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. Friends, मुझे पता है आपको इस वीडियो का वेट था, आपके मैसेजेस भी मिले मुझे कि जो मैंने बताया था लास्ट टाइम, मतलब कि कल, कि कैबिनेट में आ, मीटिंग होनी है, कैबिनेट मीटिंग, और उसमें फाइनल होगा जो आपकी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली है उस पर मुहर लगनी है और उसी से सारी चीज़ें डिसाइड होगी कि क्या होगा। पॉसिबिलिटी तो मैंने आपको बताई थी कि चांसेस पूरे हैं कि अब प्रोसेस आपको तेज़ी से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसी पे मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअली में सिचुएशन क्या है, रियल सिचुएशन क्या है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे हम करेंगे गुड न्यूज़ की, और इसके बारे में मैंने आपको पहले से ही कहा था कि कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगी, इसलिए टेंशन मत लीजिए, प्रिपरेशन पे फोकस करिए। और दूसरा, मुहर लग गई या नहीं लग गई, ठीक है। फिर UP TGT PGT जो एग्ज़ाम है उसकी फाइनल डेट है क्या, किस मंथ में होगा, और जो इतने टाइम से आप वेट कर रहे थे इस चीज़ का कि कोई एक ऑथेंटिक न्यूज़ मिल जाए जिससे एक आ, कहीं ना कहीं आपको कॉन्फिडेंस आए और आप अपनी प्रिपरेशन में एकदम पीस ऑफ माइंड से लग सकें, तो वो वीडियो है ये आपके लिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, आइए डिस्कस कर लेते हैं हम सारे पॉइंट्स। तो देखिए, जो कल मीटिंग में तय हुआ है, पेपर में भी निकला है, तो मैं यहाँ पे कटिंग नहीं लगा रही हूँ, आप सब देख ही चुके होंगे काफ़ी सारे चैनल पे। तो ये बात एकदम सच है कि इस पे मुहर लग गई है। अब इसकी आगे की प्रोसेसिंग क्या होगी इस पे हम बात करेंगे, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है वो उसी पे टिका हुआ है। अभी ऐसा नहीं है कि ये बता दिया गया है कि इस डेट में एग्ज़ाम होगा या फिर जो भी है। अब यहाँ से राज्यपाल के पास जाएगा, साइन वगैरह होंगे, वो सारी चीज़ें हैं। तो देखिए, सरकार को जो करना होता है ना, वो प्रोसेस ऑलरेडी माइंड में होता है उनके, उनको पता होता है कि उनको करना क्या है, राइट। एग्ज़ाम आपका चुनाव के पास होगा, ये मैं काफ़ी टाइम से आपको बताती आ रही हूँ। जब से नेगेटिव न्यूज़ चल रही थी ना सब जगह पे कि नहीं होगा या ये वो सारी चीज़ें, तो मैंने आपको बताया था कि पॉसिबिलिटी यही है कि एग्ज़ाम आपका होगा और चुनाव के लगभग आसपास होगा, चुनाव से पहले पहले होगा होगा। इसलिए क्योंकि चुनावी माहौल में वोट सबको चाहिए। अस्सी सीटें आपकी यहीं से आके गुजरती हैं, ठीक है। जब लोकसभा चुनाव होगा तो उन सीटों के लिए वोट हम ही लोगों से मांगे जाएंगे और तब प्रॉब्लम आके खड़ी हो जाएगी। और यूपी एक बहुत इम्पॉर्टेंट एरिया है उनके लिए, तो आप समझ सकते हैं, और इतने सारे लोगों को नाराज़ गवर्नमेंट करेगी नहीं, तो कहीं ना कहीं एग्ज़ाम तो आपका चुनाव से पहले होगा, ठीक है। एक बात तो ये तय हो गई। दूसरी बात ये है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग बन कब तक जाएगा, तो दिसंबर में मैंने आपको कल की मीटिंग से पहले भी ये चीज़ बताई थी कि ऑलमोस्ट लास्ट आपका दिसंबर तक ये चीज़ें फाइनलाइज हो जाएगी। और फिर क्या होगा कि जनवरी तक, ठीक है, जितने भी अध्यक्ष हैं, आपके सचिव हैं, अध्यक्ष हैं, जो भी मेंबर हैं, सदस्य जो नियुक्त करने हैं, उन सब का अधियाचन ले लिया जाएगा और सारी चीज़ें जो है हो जाएगी। और जितने भी फॉर्म्स वगैरह हैं उनके वो उस तरीके से फिल हो जाएंगे, नियुक्त हो जाएंगे, फिर साइन होगा और वो फाइनलाइज हो जाएगा। आपका जो नया आयोग है वो बन जाएगा, उसी से आपकी ये सारे जो एग्ज़ाम्स है, प्राइमरी का हो चाहे ये हो चाहे प्रोफेसर ग्रेड का हो, वो सारे एग्ज़ाम्स वहीं से कंडक्ट कराए जाएंगे। और आपका UP TGT PGT सबसे पहले रेस में लगा हुआ है। अब बात आती है बोर्ड एग्ज़ाम की, तो जो आपका बोर्ड एग्ज़ाम है वो होगा आपका फैब में, ठीक है। बोर्ड एग्ज़ाम आपका फैब में होगा। इस वजह से हो सकता है कि एकदम उस मिड में ना हो आपका एग्ज़ाम, लेकिन ये ज़रूर है कि फेब लास्ट टू मार्च आपका एग्ज़ाम वेरिएट कर रहा है। मार्च में आपका एग्ज़ाम, अब मैं हंड्रेड परसेंट तो क्या बोलूँ क्योंकि एक परसेंट तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन पूरी पूरी संभावना है और आपको बिल्कुल एकदम कमर कस लेनी चाहिए। तो मार्च वो आपकी डेट है या फिर आप कह लो वो मंथ है। एक होता है ना हमेशा से कि हम एक ब्लाइंड प्रिपरेशन कर रहे हैं एक डार्क फेज़ में, लेकिन अब वो डार्क फेज़ हट गया है और डेफिनेटली कुछ अच्छा ही आएगा। अच्छा तो खैर आ ही चुका है, इतने टाइम से कोई न्यूज़ ही नहीं मिल रही थी, लेकिन प्रोसेस स्टार्ट हो गया है और वो स्टार्ट सिर्फ इसीलिए हुआ है क्योंकि अब एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा और ये होना ही था, ठीक है। इतने टाइम से ये नोटिफिकेशन आ चुका था। अब जो बात आचार संहिता की करते हैं तो मार्च तक आचार संहिता का कोई वो नहीं है कि इस पर कोई इफेक्ट आएगा, और वैसे भी ये नोटिफिकेशन पहले से आ गया है तो एग्ज़ाम कराने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आचार संहिता वहाँ इफेक्ट करती है कि आप नई कोई नोटिफिकेशन नहीं रिलीज़ कर सकते, नया कुछ भी फरमान नहीं जारी कर सकते, तो इस वाले में तो ऐसी कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं tgtpgt में, तो ये आपका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा मार्च, ठीक है। अब आपके पास में मंथ कितने बचे हैं उसकी बात कर लेते हैं। नवंबर है जो कि ना से नवंबर और ना के बराबर ही हो गया है, और आपके पास है दिसंबर और जनवरी। ये मार्च को मैं काउंट नहीं करूँगी, तो दिसंबर, जनवरी और फेब ये तीन महीने आपके पास हैं जो कि पूरे पूरे हैं। और अगर मैं सच में रियल ग्राउंड्स पे बात करूं तो this is enough for your preparation when when already you have completed your syllabus. तो अब आपको अपनी प्रैक्टिस सेट पे ध्यान देना चाहिए, प्रैक्टिस सीरीज़ पे ध्यान देना चाहिए, क्वेश्चनियर पे ध्यान देना चाहिए। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सको उस पर और जितनी बार आप रिवीजन कर सको उस पर, जितनी बार जितने टाइम्स आपका रिवीजन होगा उतने टाइम्स आपकी जो प्रिपरेशन है वो बेटर होगी और आपके सिलेक्शन का चांस हंड्रेड परसेंट हो जाएगा।
कॉन्फिडेंस बहुत जनरेट हो जाएगा। उससे भी बड़ी बात आपको ये पता चलेगा, आपको सेल्फ इवैल्यूएशन करने का मौका मिलेगा। If you have followed my channel, हमेशा से आप फॉलो करते आ रहे हो तो ये बात आपको ज़रूर पता होगी कि एग्जाम्स टाइम पे मैं ये ज़रूर बोलती हूँ कि सेल्फ इवैल्यूएशन ज़रूर करें, अपने आप को सेल्फ इवैल्यूएट करें, खुद का आकलन करें, बिकॉज आपके बारे में आपसे ज़्यादा अच्छा कोई नहीं जानता कि आपकी प्रिपरेशन किस मोड में है, बहुत अच्छी है, मीडियम है या उससे भी हायर है, ठीक है। तो वो बहुत ज़रूरी है और वो आपको करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है मन से तैयारी कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। दो घंटा पढ़ने बैठे हो आप तो उसमें आपने कितना सोशल मीडिया का यूज़ किया और कितना पढ़ाई में ध्यान लगाया, वो आपको अच्छा पता है। इनफैक्ट आपके पेरेंट्स को भी बहुत अच्छे से वो चीज़ नहीं पता, right. These are the distraction. Social media is what? Distraction. But yes, जब आप अपनी एक सीट पक्की कर लोगे तो इस सोशल मीडिया का आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो। देन इन चीज़ों में आपको एक प्लेजर, एक डिलाइट फील होगा। क्यों? क्योंकि आपका भी खुद का एक स्टेटस होगा जो सेल्फ मेड होगा, राइट। इसलिए थोड़ा सा ही तो टाइम देना है, तीन महीने आपको एकदम डेडिकेशन के साथ देने हैं, तो प्लीज़ उसको आप ध्यान में रखिए, करिए। और जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं उनसे दूर रहिए, वो चाहे कहीं से आपको नेगेटिव न्यूज़ मिल रही हो या फिर आपकी कोई नेगेटिव कंपनी हो, just stay away because no one is going to help you when you will be alone और you will be any, in any kind of hurdle. तब आप अकेले ही पाते हो अपने आप को, और जो आपकी कैपेबिलिटी होती है ना वही आपका साथ देती है। That is you are going to be selected in your examination whatever you are preparing for. तो अब जिसके लिए भी आप तैयारी कर रहे हो उसको बहुत अच्छे से मजबूत कर लीजिए, चाहे वो आपकी टीजीटी की हो चाहे वो आपकी पीजीटी की हो। एक सबसे बड़ा क्वेश्चन मेरे पास में आ रहा था, ये वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाएगा तो कुछ क्वेश्चंस और है वो तो मैं यहाँ पे नहीं रेज करूँगी, next video I tell you about that. लेकिन एक क्वेश्चन आपका था कि क्या अभी से तैयारी अब भी अगर स्टार्ट करें तो कर सकते हैं। देखिए देरी किसी चीज़ की नहीं होती, डिपेंड्स कि आपका सोर्स मटेरियल क्या है और क्या आप राइट ट्रैक पे प्रिपरेशन कर रहे हो। क्योंकि देखो अगर सच बात करें तो जो यूपी टीजीटी हो चाहे पीजीटी हो, ठीक है, सिलेबस तो इसका ब्रॉड है, और जो सिलेबस, अ, सामने से आया हुआ होता है, मतलब जो आयोग से आपको मिला हुआ है इस एग्ज़ाम के थ्रू, तो वो syllabus that is not in detail. तो उसके लिए आपको एक अच्छे एक्सपीरियंस्ड किसी से थोड़ा सा गाइडेंस लेने की ज़रूरत है, तो आप बिल्कुल कर सकते हो। अगर टू द पॉइंट चीज़ें पढ़ो तो क्यों नहीं कर सकते हो, अभी आपके पास में टाइम है, जान झोंक दो, बिल्कुल कर सकते हो। बस ट्रैक आपका सही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि 500 किताबों में फंस के रह गए तो कभी समझ में ही नहीं आएगा कि सही ये है या ये है, क्योंकि SHAKESPEARE एक ही है, उसका कंटेंट एक ही है, 100 साल आगे बीत जाएँगे तब भी उसके प्लेज वही रहेंगे, उसमें कोई काट छाट होनी नहीं है। जो उसने लिख दिया वो लिख दिया। पढ़ाने का, डराने का और सिखाने का ये तरीके जो होते हैं ना, उनसे खाली नुकसान होता है।
तो तरीके बहुत मायने रखते हैं। The pattern you are following for your preparation that is really very important. तो छोटे-छोटे से पॉइंट्स हैं, उनको समझो, और वही छोटे-छोटे पॉइंट्स कई बार एक दो नंबर से या पाँच नंबर से गिरा भी देते हैं। तो ज़रूर मुझसे शेयर करिएगा अगर आपकी, उम, ऐसी कोई बात है, क्योंकि देखिए शेयर करने से काफ़ी लोगों को हेल्प होती है, आपको भी हेल्प होती है, एंड डिस्कशन जो अच्छे पॉइंट्स पे होता है दैट इज़ रियली गुड। तो कोई पॉइंट्स हमें सीखने को मिलते हैं, कुछ नई चीज़ें हमें सीखने को मिलती है, क्योंकि सोशल मीडिया इस चीज़ के लिए तो मैं मानती हूँ बहुत अच्छा है। ठीक है, तो ये आपकी न्यूज़ है TGT PGT की। अब तो आपको विश्वास हो गया होगा कि मैं इतने टाइम से क्यों चिल्ला रही थी that please don't waste your time in any kind of negative aspect. आपका एग्ज़ाम होगा। I know डिले हुआ है, बहुत से लोग होपलेस हुए हैं, एकदम डिम मोड में चले गए, लेकिन पॉजिटिविटी अब तो आई है ना, तो अब तैयारी बहुत अच्छे से कर लो, एकदम धार दे दो। ये तीन महीने अगर आपने दे दिए ना तो आगे का पूरा टाइम आपका आराम से जाएगा और आराम से आपकी पूरी लाइफ, जो आपके ड्रीम्स हैं, जो कुछ भी आपने सोचा है for your family, for anything, उसको बड़े-बड़े अक्षरों में लिख करके कहीं पे भी अपने रूम में वो रीज़न फाइंड आउट करके वो रीज़न लिख लो, दिन भर उस रीज़न को देखो, वो रीज़न ही आपसे सब कुछ करा देगा। You don't need any kind of motivation. खुद का मोटिवेशन खुद ढूंढो, क्योंकि किसी के भी अंदर वो अगर एक फायर लग जाती है ना that yes this is the reason for what I have to prepare, तो आप कर ले जाओगे। छोटे-छोटे चेंजेस करो और बाकी you all are free to comment in comment box, please ज़रूर बताइएगा। मुझे काफ़ी लोग नेगेटिव कमेंट भी करते थे कि कोई भर्ती आती नहीं है फिर भी ये बोलती है बी पॉजिटिव और एग्ज़ाम होगा होगा होगा, और लेकिन एग्ज़ाम तो देखिए होना चाहिए और होगा भी। बाकी जो भी फाइनल न्यूज़ आएगी surely I will update through this channel, और कभी भी फेक न्यूज़ आप तक डिलीवर नहीं होती है, भले से एक महीना क्या दो महीने बीत जाएं, लेकिन मैं कोई ऐसी न्यूज़ नहीं चलाती जो आपके फ़ायदे की ना हो और जिसमें किसी भी तरीके की कोई ऑथेंटिसिटी ना हो। I think this is the very good video for you. Why? Because authentic news I have provided, और जो एक ग्लूमी फेज आ गया था, बहुत ही परेशान थे, वो सारी चीज़ें आपकी ख़त्म हो गई है। So let's rock, rock for what? Rock for your preparation, for your dedication and focus. ध्यान से करिए सारी चीज़ें, ज़रूर होगा। और कोई भी प्रॉब्लम हो related to syllabus of this TGT PGT in English subject, surely I will help you through this channel. I have uploaded so many series, uh, जो कि free test series है, उनको एक बार जाके playlist चेक करके ज़रूर देखिए आप, आपको समझ में आएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और वो क्वेश्चंस आपको कहीं ना कहीं देखने को ज़रूर मिल जाएंगे। तो उससे आप एटलीस्ट पैटर्न आपको समझ में आएगा। जो बिगनर्स हैं उनके लिए मैं बोल रही हूँ, और जिन्होंने पहले से तैयारी पूरी ख़त्म की हुई है वो अपनी प्रिपरेशन पे फोकस करें, अपने रिवीजन पे फोकस करें, क्योंकि एक बार जब आप प्रिपरेशन छोड़ देते हो तो वो ज़ीरो पे आके खड़ी हो जाती है, तो उसको फिर से जब हम रीस्टार्ट करेंगे तो रिकॉल सब कुछ हो जाएगा। इसलिए अब आप फोकस करिए, टाइम इज़ नियर बाय, सारी चीज़ें आपके सामने है। जिसने ध्यान दे लिया वो पार कर ले जाएगा, जिसने अभी भी ये सोचा अरे पता नहीं होगा कि नहीं होगा, तो फिर जो है वो तो फेस आप ही को करना पड़ेगा, दूसरा तो कोई भी नहीं आएगा आपके सामने। Thank you so much for watching and giving your precious time to watch my video. Thank you.